आजकल एक आयुर्वेदिक टॉनिक sachi saheli का नाम काफ़ी सुन रहे हैं कि इसके कई सारे मल्टीपल बेनिफिट्स है और इसका यूज महिला और लड़की के कई प्रॉब्लम्स का इलाज करने के लिए किया जाता है। तो चलिए जानते हैं आखिर क्या है sachi saheli tonic की पूरी सच्चाई और इसके सभी पॉइंट्स को अच्छे से समझेंगे और जानेंगे। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो देखने के बाद और कोई दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा कंप्लीट ज़रूर देखें। दोस्तों, sachi saheli एक आयुर्वेदिक सिरप है और इसको Divisa herbal private limited company द्वारा बनाया जाता है। बात कर लेते हैं इस सिरप के महत्वपूर्ण आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो दोस्तों, इस sachi saheli tonic को 67 जड़ी बूटियों के अर्क से मिलाकर बनाया गया है, जिसमें मुख्य रूप से इसमें अशोक, अश्वगंधा, शतावरी, दसमूल, अर्जुन, मुलेठी, हरितकी और हल्दी जैसे महत्वपूर्ण आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स होते हैं। मैं पूरा लिस्ट पढ़ नहीं पाऊंगा, इसमें 67 है। मैं यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट लगा दिया हूँ, आप रोक कर या फिर वीडियो को प्यूज करके भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों, sachi saheli tonic के साथ टैबलेट्स भी मिलता है, उसे कैसे यूज करना है इसके बारे में भी हम लोग वीडियो के आगे में जानेंगे। उससे पहले हम लोग sachi saheli के फ़ायदे के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों बता दूं, ये एक आयुर्वेदिक सिरप है और इसका यूज महिला और लड़की लोग करती है, लड़के लोग या पुरुष इसका यूज नहीं करते हैं। तो दोस्तों, इसका मेनली यूज महिलाओं के पीरियड्स की गड़बड़ी का इलाज करने के लिए किया जाता है। पीरियड्स के गड़बड़ी का मतलब है दोस्तों, जैसे पीरियड्स के टाइमिंग में प्रॉब्लम है, कभी-कभी डेढ़ महीने, दो महीने, तीन महीने में आता है पीरियड्स, तो उसे सही करने के लिए इसका यूज किया जा सकता है। इसके अलावा पीरियड्स में अगर बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग के साथ दर्द भी हो रहा है, तो उसे भी कंट्रोल करने के लिए इसका यूज किया जा सकता है। या फिर पीरियड्स के दौरान ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन दर्द बहुत ज़्यादा है, तो उसे भी ये ठीक करने का काम करता है। साथ ही पीरियड्स के कारण पेट में ऐंठन हो रही है, पेडू में ऐंठन या फिर दर्द हो रहा है, तो इन सभी प्रॉब्लम को sachi saheli ठीक करने का काम करती है। दोस्तों, पीरियड्स के टाइमिंग बिगड़ने से ओवुलेशन की टाइमिंग भी डिस्टर्ब हो जाती है, तो ओवुलेशन की टाइमिंग को भी सही करने के लिए इस सिरप का यूज किया जा सकता है। दोस्तों, जो महिलाएं प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहती है उनके ओवुलेशन की टाइमिंग का परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो प्रेग्नेंट हो पाती है। दोस्तों, महिलाओं के शरीर में कभी-कभी खून की बहुत कमी हो जाती है। खून की कमी के कारण एनीमिया की बीमारी भी हो सकती है, तो खून की कमी को दूर करने के लिए भी इस सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा ये सिरप शरीर में विषैले टॉक्सिन को निकाल कर शरीर को इंटरनली क्लीन करने का काम करता है। साथ ही ये सिरप महिलाओं के पाचन क्रिया को बेहतर बनाती है, डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करती है और भूख की कमी को भी पूरा करने का काम करती है। इसके अलावा बॉडी में अगर इंटरनली कोई सूजन है, कोई इन्फेक्शन है, तो उसे सही करने के लिए भी इसका यूज किया जा सकता है।
स्किन को हेल्दी और बढ़िया बनाने के लिए भी इसका यूज किया जा सकता है। शरीर को ताकत देता है, यह थकान और कमजोरी को दूर करता है, साथ ही चिड़चिड़ापन को भी दूर करने का काम करता है। दोस्तों, शरीर की इम्यूनिटी पावर और मेटाबॉलिज्म को भी बूस्ट करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके अलावा शरीर में पोषक तत्वों की कमी को भी ये पूरा करने का काम करता है। दोस्तों, इतने सारे sachi saheli के कुछ जनरल फायदे हैं। वैसे तो इस सिरप में जिस प्रकार के इंग्रेडिएंट्स का यूज किया गया है उसके अनुसार इसमें और भी कई मल्टीपल बेनिफिट्स है। मतलब महिलाओं के लिए ये complete health better management syrup है। दोस्तों, सबसे अच्छी बात sachi saheli का ये है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। लेकिन महिलाओं को अगर किसी टाइप की एलर्जी की दिक्कत हो रही है तो इसका इस्तेमाल करना बंद कर दे। दोस्तों, इसका टेस्ट अच्छा नहीं होता है, इसका टेस्ट थोड़ा सा कड़वा ज़रूर होता है। जब ये गले में पार होता है तो थोड़ा कड़वाहट महसूस होता है, लेकिन अगर आपको ठीक करना अपने प्रॉब्लम्स को तो इसको पीना पड़ेगा ही। चलिए बात करते हैं इसके डोज, इसके खुराक के बारे में कि महिला या फिर लड़की इसका यूज कैसे, कितना और कितने टाइम तक करे। तो दोस्तों, इसे महिला सुबह और शाम दोनों टाइम कुछ खाने के बाद 10 एम एल मेजरिंग ढक्कन की सहायता से माप कर डायरेक्टली पीना है। दोस्तों, 10 एम एल एक ढक्कन के बराबर है या फिर 2 स्पून भी आप ले सकते हैं। और sachi saheli के साथ जो टैबलेट्स मिलते हैं उसका भी आपको इस्तेमाल करना है। सिरप पीने के लगभग आधे घंटे के बाद उस टैबलेट को लेना है। आपको 3 टाइम लेना है, सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम लेना है कुछ खाने के बाद। यानी आपको टैबलेट 3 टाइम लेना है। जल्दी रिजल्ट के लिए आप दूध के साथ ले सकते हैं, पानी के साथ ले सकते हैं या फिर जूस के साथ भी ले सकते हैं। अब बात आती है कि आखिर sachi saheli को कंटिन्यू कितने दिनों तक इस्तेमाल किया जाए। तो इसको आपको कंटिन्यू 3 महीने तक रेगुलर यूज करना है। साथ ही बाहर का खाना आपको छोड़ना पड़ेगा, खाने में हेल्दी डाइट लेना है और डेली वर्कआउट करना है, एक्सरसाइज करना है। और इसके साथ आपको कुछ परहेज भी करना है, यानी आपको परहेज में बस खट्टी चीज़ें कम खाना है, बहुत ज़्यादा खट्टा दही नहीं खाना है, खट्टा इमली का पानी नहीं लेना है, ये सब आपको परहेज करना है। बात करें इसके सावधानी, इसके प्रिकॉशन के बारे में, तो जो महिलाएं प्रेगनेंसी को कंसीव कर चुकी हैं वो लोग इसका इस्तेमाल नहीं करेंगी। साथ ही जिसका सीरियस मेडिकल कोई इशू है वो लोग भी इसका इस्तेमाल नहीं करेंगी। अब बात करते हैं आखिर sachi saheli ayurvedic tonic को कहाँ से खरीदा जाए और इसका कीमत कितना है। तो इसके कीमत की अगर बात करें तो ये दो सौ पंद्रह रुपये में दो सौ पाँच एम एल का एक बोतल मिल जाएगा और साथ में टैबलेट्स भी मिलते हैं। जानते हैं इसे कहाँ से खरीदा जाए, तो इसे आप sachi saheli के ऑफिशियल वेबसाइट से खरीद सकते हैं, ऑनलाइन खरीद सकते हैं या फिर इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका फ़ोटो मिल जाएगा, डायरेक्टली उसको टच करिए और sachi saheli को खरीद सकते हैं। यहाँ खरीदने से आपको कुछ डिस्काउंट के साथ भी मिल सकता है। तो दोस्तों, ये था sachi saheli का कंप्लीट रिव्यू वीडियो। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।